राइट हमारे साथ शहजाद है रावलपिंडी से उनका सवाल ले लेते हैं। अस्सलाम
वालेकुम। मैं ज़रा डॉक्टर साहब से बात करना चाहता हूँ।
जी। जी ज़रूर।
डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम।
जी जी। वालेकुम सलाम।
मैं मुझे सर एलर्जी की प्रॉब्लम है। मैं कोई भी गर्म चीज़ या मेडिसिन खाता हूँ एलोपैथिक तो उससे मुझे और ज़्यादा जिस्म में हीट और हाथों पैरों में जलन महसूस होती है। तो या कोई भी गर्म चीज़ खाऊं तो उसमें मैंने काफ़ी इलाज कराया लेकिन मुझे कोई आराम नहीं आता है। एक तो मैं आपका एड्रेस पूछना चाहता हूँ, दूसरा आप मुझे क्या मशवरा देंगे?
आ, इनका एड्रेस जो है वो आप ले लें हमारी टीम से और आप इनकी कोई कुछ पूछना चाहेंगे?
जी।
आपको डिटेल लेना चाह रहे हैं?
जी, एलर्जी जो है वो ख़ास तौर पे आपको किस चीज़ से एलर्जी होती है? क्या चीज़?
मैं कोई भी गर्म चीज़ खाता हूँ, तेज़ मसाले खाता हूँ, उससे मुझे जिस्म में ना बहुत ज़्यादा जलन महसूस होने लगी।
जलन के साथ ख़ारिश भी होती है?
हल्की हल्की होती है।
अच्छा, और वो जलन जो है वो किसी एक पार्ट के ऊपर महदूद रहती है या वो जलन जो है वो मुख्तलिफ़ जगहों के ऊपर होती है और वो अपनी जगह चेंज करती रहती है?
जी। नहीं नहीं सारे तकरीबन चेंज में सब पूरे जिस्म में फील होती है at a time.
अच्छा।
At a time पूरे जिस्म में फ़ील होती है।
जी।
राइट। ऐसी सूरत में आप किस तरह से बेहतर फ़ील करते हैं? क्या आप उस वक्त जो है वो नहाना बेहतर समझते हैं कि आप यानी मेडिसिन के अलावा आप नहाने से आप बेहतरी फ़ील करते हैं या आप
मैं ज़्यादातर पंखे के नीचे बैठ जाता हूँ तो ज़्यादा बेहतर फील करता हूँ।
पंखे के नीचे हवा के नीचे बैठ।
हवा के नीचे बैठने से आप बेहतर फ़ील करते हैं?
जी।
अब देखें ये सारी चीज़ें जो हैं ये हेल्प आउट कर रही होती हैं।
जी।
राइट।
जी।
एलर्जी का बेहतरीन इलाज।
मैं इनका आप डिटेल नहीं, नहीं और कोई लेना चाह रहे हैं?
जी बस ठीक है।
चलिए thank you so much for calling आप अपना जवाब ऑन एयर ले लें। जी।
ये सारी चीज़ें जो है ना अब हर पेशेंट के साथ वेरी करती हैं। एलर्जी का एक पेशेंट आपको ये कहेगा कि मैं जो है वो पंखे के नीचे बैठ के बड़ा कंफर्टेबल फील करता हूँ, मेरी सिम्टम्स जो हैं वो सबसाइड होना शुरू हो जाती हैं।
हम्म।
आ, लेकिन दूसरा पेशेंट आपको ये कहेगा कि नहीं मैं उससे ठीक फील नहीं करता, मैं फिर जो है अपने आप को बिज़ी करके अपने आप को बेहतर फील करता हूँ। वो अपने किसी काम में मसरूफ़ होने से अपनी एलर्जी को जो है वो ठीक करते हैं। तो ये हर एक के वेरी करता है। ऐसी सूरत में वो सारी सिम्टम्स अगर किसी डॉक्टर के पास होंगी कंप्लीट सिम्टम्स, तो वो फिर देखें हमें six more than six symptoms ऐसी एक्यूरेट चाहिए होती हैं जो कि उस पेशेंट के लिए बहुत बेनिफिशियल हों कि हाँ ये मेडिसिन उनकी बुनियाद के ऊपर अगर हम देंगे तो ये रिकवरी के चांसेस को बढ़ाती चली जाएगी।
राइट।
मैं इस सॉफ्टवेयर की मदद से इसको ज़्यादा सिम्टम्स के ऊपर बिलीव करता हूँ कि मैं ट्वेंटी सिम्टम्स जो हैं वो पेशेंट की लेता हूँ, ख़ासतौर पर ऐसे पेशेंट्स की कि जो क्रॉनिक पेशेंट हैं उनकी ट्वेंटी सिम्टम्स मेरे पास जब मौजूद होती हैं तो वो मोर देन सेटिस्फेक्शन मेरे पास होती है कि हाँ इसको क्योर यकीनन होगा।
अच्छा। अच्छा। ओ हाँ।
जिस तरह से वो परप्यूरा का आपको केस मैंने आपको बताया था कि वो बच्ची का जो है वो ट्रीटमेंट फ़ातिमा नाम की बच्ची कुछ अर्सा पहले मेरे पास लेके आए उनके वालदैन, तो उसका पूरी की पूरा उसको रिपर्टराइज़ किया, उसकी बुनियाद के ऊपर जो मेडिसिन दी उसने वन मंथ और टू डेज़ में वो केस जो है वो कम्प्लीटली रिकवर कर दिया।
जी जी। हम्म।
उसका ई एस आर जब वो मेरे पास आए उस वक्त मैंने टेस्ट करवाया तो 45 था, स्टेरॉयड लेने के बावजूद, दूसरे पेन किलर्स लेने के बावजूद पेन नहीं जा रहा था उसका स्किन डिजीज़ के साथ साथ।
एग्जैक्टली।
लेकिन यही छोटी छोटी गोलियाँ हैं, यही homeopathic गोलियाँ कि जो आ, समझी जाती हैं कि ये हर मर्ज़ का इलाज कैसे हो सकती हैं, चेंज कर कर दिया पूरा सिनेरियो।
हम्म।
और वो रिपोर्ट आपने देखी कि वो एट के ऊपर आज चला गया।
बिल्कुल देखी, वो ई एस आर एट पे था।
अब फिर जब ये कंडीशन हो कि आप फील कर रहे हैं कि कम्प्लीटली क्योर है वो पेशेंट, तो फिर आप विदड्रॉ कर लेते हो ट्रीटमेंट। जब वो सिम्टम फ्री है तो उसका वो इसी तरह से मुमकिन हुआ कि पूरी ट्वेंटी सिम्टम्स मेरे पास उस बच्चे की मौजूद थी और उनकी बुनियाद के ऊपर सॉफ्टवेयर ने फिर मुझे हेल्प किया और मैंने उसकी मेडिसिन उसका फिर देखें ऐसी केसेस के जहाँ पे मरता क्या ना करता वाला हिसाब हो तो फिर इंसान पेशेंट जो है वो कंप्लायंस भी मौजूद होता है।
बिल्कुल। <laughs>
उसको आप कहें कि नौ बजे मेडिसिन लेनी है तो वो नौ बज के एक मिनट पे नहीं लेगा, वो उसको पता है, वो इतना एक्यूरेट हो जाता है कि ये चीज़ हेल्प करना शुरू कर देती है।
वो नौ बजे ही लेगा, बिल्कुल।
और अगर आधा काम मेडिसिन करती है तो आधा काम पेशेंट कर रहा होता है और वो जो इंस्ट्रक्शन उसको दी हुई होती हैं उसका फॉलोअप कर रहा होता है।
हम्म। राइट। और homeopathy की मेडिसिन तो बहुत ज़्यादा लेनी भी आ, आ, क्या उसे कहते हैं, अकॉर्डिंग टू द क्लॉक होती है, वरना एलोपैथी की मेडिसिन का तो होता है ना सुबह दोपहर शाम ले लें, इनका ये होता है कि दो घंटे बाद लेनी है, तीन घंटे बाद लेनी है, तो you have to time it हर वक्त।
जी हाँ, बिल्कुल। जी हाँ, टाइम आपको जो है वो ऑब्जर्व करना पड़ता है और उसको फॉलोअप उसका जो है वो एक्यूरेट देना पड़ता है, तब जाके उसके जो डिज़ायरेबल रिजल्ट्स हैं ना वो सामने आते हैं।
हम्म। राइट।
अदरवाइज़ सिर्फ मेडिसिन तो एक्यूरेट दी होगी डॉक्टर ने, लेकिन पेशेंट ही उसको सही तरह से नहीं ले रहा तो वो वैसा काम नहीं कर सकेगी जिस तरह के homeopathic मेडिसिन को करना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल। सेगमेंट का टाइम बहुत नहीं रह गया, बस मुझे ब्रीफली ये बता दें कि आप पढ़ा भी रहे हैं, प्रोफेसर हैं हमदर्द यूनिवर्सिटी में आप।
जी। हमदर्द यूनिवर्सिटी के हमदर्द फार्मास्यूटिकल साइंसेस के इंस्टीट्यूट में मैं एज ए लेक्चरर पढ़ा रहा हूँ वहाँ पे।
हम्म। हम्म।
और इस चूँकि मेरा बैकग्राउंड जो है वो फार्मेसी है, तो बी फार्म मैंने किया हुआ है, तो ये चीज़ें, और फिर मैंने जो इंग्लैंड से जाके कोर्स किया तीन साल का, वहाँ पे बड़ा इंटरेक्शन मिला मुझे बहुत सारे, क्योंकि इंग्लैंड एक ऐसी जगह है जहाँ दुनिया से डॉक्टर्स आते हैं, अपना अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं।
अच्छा। बिल्कुल।
आप बहुत सारी चीज़ें तो आप किताबों से पढ़ रहे होते हैं और बहुत सारी चीज़ें आप डॉक्टर्स के अपने एक्सपीरियंस शेयर करने से भी सीख रहे होते हैं।
राइट।
तो मैं समझता हूँ कि ये वहाँ से मुझे ज़्यादातर ये हेल्प मिली और मैं इस काबिल हुआ कि इस सॉफ्टवेयर को यूज़ भी कर सकूं। अगर मैं सिंपल होम्योपैथिक डॉक्टर होता तो ये सॉफ्टवेयर मेरे लिए बेकार था, मैं इसको समझ ही नहीं सकता था कि ये किस तरह से यूज़ करूं।
राइट।
चूँकि फार्मेसी मेरा बैकग्राउंड था और मैंने वो सारी चीज़ें जो मेडिकल के स्टूडेंट पढ़ते हैं वो पढ़ा हुआ था, तो उसके उसके लिए मुझे जो है वो आसान हो गया, इसको यूज़ करना भी आसान हो गया, इसको समझना भी आसान हो गया और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में लोगों को फ़ायदा पहुंच रहा है इस सॉफ्टवेयर की मदद से और एक्सपर्टीज़ की मदद से।
पूरा प्रोसेस आपने हम्म। Homeopathy की जो पढ़ाई है, डू यू थिंक कि वो यहाँ पर जो है वो अप टू द स्टैंडर्ड्स है? सेटिस्फाइड हैं आप?
Not at all. Up to standard अगर होती तो इतने बुरे हालात ना होते homeopathy के जो हैं। अब आप देखें कि हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया में एम बी बी एस का और homeopathy का स्टैंडर्ड जो एजुकेशन का है वो इतना इक्वल होता है कि उनका मेरिट एक ही चल रहा होता है। लेकिन हमारे यहाँ पे हाँ जो चार साल का कोर्स किया जाता है वो बहुत ही आ, मैं नहीं समझता कि उसका स्टैंडर्ड ऐसा है कि जिसके ऊपर कम अज़ कम एलोपैथिक डॉक्टर्स या मेडिकली क्वालिफाइड लोग जो हैं उसके ऊपर रिलाई कर सकें और उसको बेहतर समझ सकें।
रिलाई कर सकें।
मैं आपको एक छोटा सा वाक़या एक छोटा सा वाक़या बताऊँ।
एनीवे सैड सिचुएशन है पर है।
मेरे दोस्त वो नेवी में थे, अब रिटायर हो गए हैं। उनके पास मैं जब जाता था तो वो मुझे कहते कि यार आपने अच्छा किया कि आपने कुछ इसको बेहतर तरीके से समझ लिया और आप प्रैक्टिस आप कर रहे हो तो ये सब कुछ जानने के बाद कर रहे हो, अदरवाइज़ तो यहाँ पे कहने के मेरे पास गवाला दूध देने के लिए आता था, वो शाम को आ, आना उसने छोड़ दिया। तो मैंने उसे पूछा भाई तुम शाम को नहीं आओगे सुबह में आओगे क्यों? तो कहने लगे जी मैंने क्लिनिक खोल लिया अपना। कहने लगे तुम डॉक्टर बन गए हो? कहने लगे जी हाँ मैं अब क्लिनिक खोल लिया है, मैं सुबह में आपको दूध दिया करूँगा और शाम को जो है मैं अपने क्लिनिक।
मैं अपना क्लिनिक चलाऊंगा।
उन्होंने कहा भी कौन सा क्लिनिक कर रहे हो तुम? कहने लगे जी मैंने होम्योपैथिक क्लिनिक खोल लिया।
होम का कोर्स कर लिया और मैं
जी हाँ वो कोर्स कर लिया। अब जहाँ पे ये सिचुएशन हो, जहाँ पे इतना आपने डिग्रेड कर दिया हो, वहाँ कौन रिलाई करेगा उसके ऊपर?
बिल्कुल।
यही वजह है कि पाकिस्तान में अब homeopathy को और एलोपैथी को एक दूसरे के ना मुखालिफ समझा जाता है।
हाँ, हालांकि दोनों एक ही फील्ड की दो ब्रांचेस हैं।
एक ही चीज़। जी हाँ, यानी इसका जो फाउंडर है डॉक्टर सैमुअल हनीमन, वो खुद एलोपैथिक डॉक्टर था। उसने एमडी किया एमडी किया था जर्मनी से और उसके बाद उसने होम्योपैथिक मेडिसिन को जो है वो बनाना शुरू किया और यूज़ करवाना शुरू किया।
बिल्कुल, तो राइट right, thank you so much for being on the show here with me और बहुत अच्छा आपके साथ सेशन रहा।
You welcome,
Thank you so much.
you welcome.
जी, ये थे मेरे साथ Dr. Tariq Khan और इस वक्त टाइम हो रहा है एक छोटी सी ब्रेक का। Keep watching, will be right back.